हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद, आपके चैनल Bhaiya G Tech में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, काफ़ी समय वेट करने के बाद फाइनली iQOO 7 में एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला है। हालांकि ये जो अपडेट है ना, बहुत सारे iQOO 7 के जो यूजर्स हैं उनको 8 से 10 दिन पहले मिल चुका था। तो पता नहीं क्यों ऐसा iQOO करता है कि बाकी यूजर्स को काफ़ी लेट ये जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों, आज इस video में इसी अपडेट के बारे में बात करेंगे। ऐसे तो कहा जाए दोस्तों, ये ऑन पेपर जो अपडेट है ना, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि जब पिछला अपडेट आया था iQOO 7 में जिसका वर्जन 1.72.12 था ना, उस अपडेट के बाद मैंने आपको video दे के भी बताया था कि उस अपडेट के बाद iQOO 7 में दो मेजर इशू देखने को मिल रहे थे। पहला तो ये था कि फ़ोन हीट हो रहा था और साथ में वहाँ पे Battery drain की इशू देखने को मिल रही थी, और जो मेरा बैटरी बैकअप था ना, वहाँ पे केवल साढ़े पाँच घंटे का देखने को मिल रहा था जब हम थोड़ा बहुत गेमिंग करते थे। और दूसरा जो मेजर प्रॉब्लम देखने को मिला था वो कॉल कनेक्टिविटी को लेके था, क्योंकि उस अपडेट के बाद यहाँ पे फोर जी प्लस की जो कनेक्टिविटी थी ना, वो बहुत ही बेकार हो गई थी। प्रॉब्लम दोनों था ना, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने फेस किया था और आप लोगों ने कमेंट भी किया था कि ये जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है, तो इन दोनों प्रॉब्लम को ना इस अपडेट में कंसीडर किया गया। तो इस बेस पे मैं कह रहा हूँ कि ये अच्छा खासा अपडेट है। हाँ दोस्तों, इसका detail review, battery drain test, battery charging test सब कुछ आएगा। इसके लिए चैनल पर Subscribe कर लीजिएगा। फिलहाल आज हम केवल इसकी एक ओवरव्यू के बारे में बात करेंगे जो आपके iQOO 7 में नया सॉफ्टवेयर अपडेट आया।
तो दोस्तों यहाँ पे
अगर सेटिंग में ले जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट में एक नोटिफिकेशन शो हो रहा है। अगर यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं जो अपडेट आया है उसका इंटरफेस सामने आ जाएगा। और बात करें दोस्तों iQOO 7 के ओल्ड वर्जन की, तो वो है 1.72.12। और दोस्तों जो अपडेट जारी किया गया उसके वर्जन की बात करें तो वो है 1.73.1। तो दोस्तों यहाँ पे वर्जन चेंज हुआ है, आप देख सकते हैं 72 से 73 हुआ है। तो हो सकता है दोस्तों कि आपको iQOO 7 में ना इसी वर्जन पे funtouch OS 12 का बीटा वर्जन अपडेट देखने को मिले। हालांकि मैं इसके बारे में कंफर्म नहीं हूँ। और बात करें दोस्तों कि इस अपडेट में क्या कुछ देखने को मिला है, तो जो मेन प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा था वो यहाँ पे पावर कंजप्शन के जो इशू थी इसको फिक्स करने की बात की गई, आप देख सकते हैं। Optimize standby power consumption in some scenario to improve the battery life. ये प्रॉब्लम iQOO 7 के बहुत सारे यूजर्स ने फेस किया था पिछले अपडेट के बाद। वहीं पे दोस्तों अगर सिस्टम नेविगेशन पे जाएंगे तो यहाँ पे कह रहे हैं कि लेफ्ट की जो था वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा था। हालांकि ये प्रॉब्लम मुझे अपने iQOO 7 में देखने को नहीं मिली थी। वहीं पे दोस्तों अगर आप सिस्टम में जाएंगे तो यहाँ पे iQOO ने सिस्टम पे काम किया, आप देख सकते हैं optimize the performance stand by and smoothness of system operation, और साथ में दोस्तों improve the stability of network connection. तो ये भी प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को देखने को मिल रही थी कि नेटवर्क कनेक्टिविटी में काफी इशू आ रही थी, उसको भी यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। हालांकि हम अपडेट करेंगे, इसको यूज करेंगे तो इसका डिटेल video आपको जरूर देंगे। वहीं पे दोस्तों नीचे आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपके फोन के सिक्योरिटी पैच को अपडेट किया गया है जो कि सितंबर 2021 का है। तो हालांकि दोस्तों यहाँ इस अपडेट में कोई एडिशनल फीचर तो आपके फोन में देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन जो दो मेजर प्रॉब्लम थे ना आपके iqoo 7 में जो पिछला अपडेट आया था, उसको इस अपडेट में कंसीडर किया गया है। एक बार इसको डाउनलोड करता हूं और इंस्टॉल करता हूं, देखते हैं कितना टाइम लगता है इसको इंस्टॉल होने में। तो यहाँ पे मैं इसको डाउनलोड पे लगा दिया हूँ, आप देख सकते हैं। क्या बात है, नेटवर्क स्पीड आप देख सकते हैं लगभग 29 एमबीपीएस। तो दोस्तों जो मेरे iqoo 7 में अपडेट आया था ना, उसको ऑलरेडी मैं इंस्टॉल कर चुका हूं और इस पूरे प्रोसेस में केवल 3 से 4 मिनट लगे हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। और इस अपडेट के बाद आपके फ़ोन में एक फीचर को भी ऐड किया गया है, तो उसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। ऐसे तो कमाल का फीचर मुझे लगा, लेकिन इस अपडेट के बाद अगर आपके फ़ोन के सिक्योरिटी पैच की बात करें तो आप देख सकते हैं इस अपडेट के बाद iqoo 7 का जो सिक्योरिटी पैच है ना, वो है 1 सितंबर 2021 का। हालांकि एक महीने पीछे चल रहा है सिक्योरिटी पैच। और जो फीचर ऐड किया गया है उसके बारे में बात करूँ तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे साउंड के ऑप्शन में जाएंगे ना, साउंड में, तो यहाँ पे एक ऑप्शन ऐड कर दिया गया है, आप देख सकते हैं नीचे की ओर सुपर ऑडियो मॉड। ये कमाल का ऑडियो मॉड है। इसमें बेसिकली अगर इसको ऑन करके रखते हैं ना, तो आपके फ़ोन में जो भी आप ऑपरेशन यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जैसे video देख रहे हैं, गेमिंग देख रहे हैं या मूवी देख रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपके फ़ोन का साउंड अपने आप कस्टमाइज हो जाएगा। आप देख सकते हैं ऐसे कमाल का फीचर लग रहा है। जब हम इसको यूज़ करेंगे तो ये कितना काम करता है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल दोस्तों एक ओवरव्यू दे रहा था इस अपडेट का, इसकी डिटेल video आ जाएगी, तो इसके लिए चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी है तो लाइक करिए। धन्यवाद।